आज हम लोग शुरू कर रहे हैं लूसेंट का आपका नेक्स्ट पार्ट। आज का टॉपिक का नाम है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन एवं संस्थाएँ। संस्थाएँ, स्थापना वर्ष और संस्थापक। आइए हम लोग पॉइंट बाई पॉइंट देखते हैं। एशियाटिक सोसाइटी सत्रह सौ चौरासी में स्थापना हुआ और संस्थापक था विलियम जोन्स। आत्मीय सभा 1815 स्थापना पर संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। वेदांत कॉलेज 1825 में स्थापना हुआ, संस्थापक आपका राजा राम मोहन राय। युवा बंगाल आंदोलन 1826 स्थापना वर्ष, संस्थापक आपका हेनरी लुई विवियन डेरोजियो। पांचवा ब्रह्मा समाज 1828 स्थापना वर्ष, संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। तत्वबोधिनी सभा अठारह सौ उनचालीस स्थापना वर्ष और संस्थापक थे देवेंद्र नाथ ठाकुर। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा 1843 में स्थापना हुआ और संस्थापक थे दादा भाई नौरोजी। परमहंस मंडली परमहंस मंडली 1840 ईस्वी में स्थापना हुआ और संस्थापक थे गोपाल हरिदेशमुख। रहनुमाई माजदयाना सभा अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में स्थापना हुआ, संस्थापक थे दादा भाई नौरोजी। बालिका विद्यालय अठारह सौ इक्यावन में स्थापना वर्ष है आपका और संस्थापक थे ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। बारह number Mohammedan Anglo literary society अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में स्थापना हुआ और संस्थापक थे अब्दुल लतीफ़। साइंटिफिक सोसाइटी अठारह सौ चौंसठ में स्थापना हुआ और आपका संस्थापक थे sir Syed Ahmad Khan. East India association अठारह सौ छाछठ में स्थापना हुआ, दादा भाई नौरोजी संस्थापक थे। पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ सड़सठ में स्थापना हुआ और एम जी रानडे आपका संस्थापक थे। प्रार्थना समाज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में स्थापना हुआ, केशव चंद्र के सहयोग से एम जी रानाडे, आत्माराम पांडुकर, देवेंद्रनाथ ठाकुर आदि संस्थापक थे। वेद समाज अठारह सौ सड़सठ में स्थापना हुआ और संस्थापक थे आचार्य केशव चंद्र सेन। सत्यशोधक समाज अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में संस्थापना हुआ और ज्योतिबा फुले आपका संस्थापक थे। अलीगढ़ एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अठारह सौ पचहत्तर में स्थापना हुआ और संस्थापक थे sir Syed Ahmad Khan. Indian League 1875 में स्थापना हुआ और संस्थापक थे शिशिर कुमार घोष। आर्य समाज 1875 में स्थापना हुआ, स्वामी दयानंद सरस्वती आपका संस्थापक थे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
इंडियन एसोसिएशन 1876 में स्थापना हुआ और संस्थापक थे आनंद मोहन बोस, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। थियोसेफिकल सोसाइटी अठारह सौ बयासी ईस्वी में स्थापना हुआ और संस्थापक थे मैडम वलाह व्लाटवस्की एवं colonel Allott. United Indian committee अठारह सौ तिरासी में स्थापना हुआ। व्योमेश चंद्र बनर्जी आपका संस्थापक थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी ईस्वी में स्थापना हुआ। ए ओ हुमे संस्थापक थे। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में स्थापना हुआ। फिरोज शाह मेहता, तेलांग तथा तैयब जी संस्थापक थे। बेलूर मठ अठारह सौ सत्तासी में स्थापना हुआ। स्वामी विवेकानंद संस्थापक थे। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस अठारह सौ सतासी ईस्वी में स्थापना हुआ। महादेव गोविंद रानाडे संस्थापक थे। शारदा सदन अठारह सौ नवासी ईस्वी में स्थापना हुआ। रामाबाई संस्थापक थे। रामकृष्ण मिशन अठारह सौ तिरानवे में स्थापना हुआ। स्वामी विवेकानंद संस्थापक थे। अभिनव भारत संस्था उन्नीस सौ छः ईस्वी में स्थापना हुआ। विनायक दामोदर सावकर सावरकर संस्थापक थे। सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में स्थापना हुआ। गोपाल कृष्ण गोखले संस्थापक थे। मुस्लिम लीग उन्नीस सौ छः ईस्वी में स्थापना हुआ। आगा खां एवं सलीम उल्लाह संस्थापक थे। अनुशीलनी समिति 1907 ईस्वी में स्थापना हुआ। श्री वीरेंद्र घोष, भूपेंद्र दत्त संस्थापक थे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। सोशल सर्विस लीग उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में स्थापना हुआ। श्री नारायण मल्हार जोशी संस्थापक थे। विश्व भारती उन्नीस सौ बारह ईस्वी में स्थापना हुआ। रविंद्रनाथ ठाकुर संस्थापक थे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। गदर पार्टी उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में स्थापना हुआ। लाला हरदयाल काशीराम संस्थापक थे। हिंदू सब हिंदू महासभा उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में स्थापना हुआ। मदन मोहन मालवीय संस्थापक थे। होम रूल लीग उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में स्थापना हुआ। तिलक और एवं एनी बेसेंट संस्थापक थे।
वीमेंस इंडिया एसोसिएशन 1917 ईस्वी में स्थापना हुआ। लेडी सदाशिव अय्यर संस्थापक थे। खिलाफत आंदोलन 1919 ईस्वी में स्थापना हुआ। अली बंधु संस्थापक थे। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन 1920 ईस्वी में स्थापना हुआ। एन एम जोशी संस्थापक थे। स्वराज पार्टी 1923 ईस्वी में स्थापना हुआ। मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास आपका संस्थापक थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन 1924 ईस्वी में स्थापना हुआ। सचितन सचिंद्र सन्याल संस्थापक थे। बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1924 ईस्वी में स्थापना हुआ। बी आर अंबेडकर आपका संस्थापक थे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक 1925 ईस्वी में स्थापना हुआ। डॉक्टर हेडगेवार आपका संस्थापक थे। नौजवान सभा 1926 ईस्वी में स्थापना हुआ। भगत सिंह, छबीलदास, यशपाल संस्थापक थे। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन 1928 ईस्वी में स्थापना हुआ। भगत सिंह संस्थापक थे। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। खुदाई खिदमतगार 1930 ईस्वी में स्थापना हुआ। अब्दुल गफ्फार खां संस्थापक थे। हरिजन सेवक संघ पुणे 1932 ईस्वी में स्थापना हुआ। महात्मा गांधी संस्थापक थे। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी 1936 ईस्वी में स्थापना हुआ। बी आर अंबेडकर आपका संस्थापक थे। फॉरवर्ड ब्लॉक उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में स्थापना हुआ। सुभाष चंद्र बोस संस्थापक थे। आज़ाद हिंद फौज 1942 ईस्वी में स्थापना हुआ। रास बिहारी बोस संस्थापक थे। आज़ाद हिंद सरकार 1943 ईस्वी में स्थापना हुआ। सुभाष चंद्र बोस संस्थापक थे। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम लोग। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण आंदोलन एवं घटनाएँ। आंदोलन एवं घटनाएँ वर्ष संबंधित विषय एवं व्यक्ति। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुआ। ए ओ हुमे बम्बई। बंग भंग आंदोलन स्वदेशी आंदोलन 1905 ईस्वी में हुआ। बंगाल के विभाजन के विरुद्ध। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुआ। आगा खां एवं सलीमुल्ला खां ढाका। कांग्रेस का विभाजन 1907 ईस्वी में हुआ। नरम एवं गरम दल में विभाजित सूरत फूट।
होम रूल आंदोलन 1916 ईस्वी में हुआ। तिलक एवं एनी बेसेंट व्यक्ति थे। लखनऊ पैक्ट दिसंबर 1916 ईस्वी में हुआ। कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौता। मांटेगू घोषणा 20 अगस्त 1917 ईस्वी में हुआ। भारत मंत्री लॉर्ड मांटेगू की घोषणा। रॉलेट एक्ट 19 मार्च 1919 ईस्वी में हुआ। काला कानून जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेश के आधार गिरफ्तार किया जा सकता था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। जालियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 ईस्वी को हुआ। जनरल डायर अमृतसर। खिलाफत आंदोलन 1919 ईस्वी को हुआ। Shaukat Ali, Mohammad Ali. Hunter committee की रिपोर्ट प्रकाशित हंटर कमेटी के रिपोर्ट प्रकाशित 28 मई 1920 ईस्वी को हुआ। जालियांवाला बाग से संबंधित। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 ईस्वी में हुआ। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। आंदोलन एवं घटनाएं वर्ष संबंधित विषय एवं व्यक्ति। असहयोग आंदोलन का आरंभ 1 अगस्त 1920 ईस्वी में हुआ। महात्मा गांधी से संबंधित है। चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 ईस्वी में हुआ। गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश की इस घटना के बाद असहयोग आंदोलन स्थगित। स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923 ईस्वी को हुआ। मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास संबंधित व्यक्ति थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन अक्टूबर 1924 ईस्वी में हुआ। सचिंद्र सन्याल व्यक्ति थे। साइमन कमीशन की नियुक्ति 8 नवंबर 1927 ईस्वी में हुआ। जन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यीय आयोग का गठन। साइमन कमीशन का भारत आगमन 3 फरवरी 1928 ईस्वी में। भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोध एवं उन पर लाठी प्रहार। नेहरू रिपोर्ट अगस्त 1928, पंडित मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। बरदौली सत्याग्रह अक्टूबर 1928 ईस्वी, गुजरात के किसानों का लगान वृद्धि के विरुद्ध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन। लाहौर षड्यंत्र केस 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को हुआ। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा ब्रिटिश असेंबली में बम फेंकना। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, पूर्ण पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव।
स्वाधीनता दिवस की घोषणा 2 जनवरी 1930, 26 जनवरी को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा। नमक सत्याग्रह 12 मार्च से 12 मार्च 1930 से 5 अप्रैल 1930 महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से डांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन करना। सविनय अवज्ञा आंदोलन 6 अप्रैल 1930 सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। गांधी इरविन समझौता 8 मार्च 1931 महात्मा गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा। द्वितीय गोलमेज गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर 1931 ईस्वी को हुआ। गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया। कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचाट 16 अगस्त 1932 मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करना। पूना पैक्ट सितंबर 1932 को गांधी जी और डॉक्टर अंबेडकर के बीच एक समझौता, जिसके सांप्रदायिक पंचाट में दलितों के लिए प्रांतीय व्यवा प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाओं में प्रारंभ में राज्यों में इकहत्तर स्थान सुरक्षित किए गए थे, जो अब बढ़कर 148 कर दिए गए हैं। नेक्स्ट पॉइंट, तृतीय गोलमेज सम्मेलन 17 नवंबर 1932, इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन मई 1934, जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और S M Joshi. Next point देखते हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन 1 मई उन्नीस सौ उनचालीस को हुआ। सुभाष चंद्र बोस संबंधित व्यक्ति है। मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस मुस्लिम मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडल के त्यागपत्र पर मनाया गया। पाकिस्तान की मांग 24 मार्च उन्नीस सौ पाकिस्तान की मांग 24 मार्च 1940 मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। अगस्त प्रस्ताव 8 अगस्त 1940 वायसराय लिनलिथगो। क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव मार्च 1942 स्टीफर्ड क्रिप्स। भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त 1942 महात्मा गांधी।
शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन। नौसेना का विद्रोह 19 फरवरी 1946 मुंबई। प्रधानमंत्री एटली की घोषणा 15 मार्च 1946 भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। कैबिनेट मिशन का आगमन 24 मार्च 1946 ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों Pethick Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps एवं ए वी अलेक्जेंडर का भारत आगमन। कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन 16 मई 1946 को हुआ। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस 16 अगस्त 1946 मुस्लिम लीग के द्वारा। अंतरिम सरकार की स्थापना 2 सितंबर 1946 नेहरू प्रधानमंत्री बने। माउंटबेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस वायसराय माउंटबेटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। स्वतंत्र स्वतंत्रता की प्राप्ति स्वतंत्रता की प्राप्ति 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस भारत स्वतंत्र अधिनियम द्वारा। भारतीय गणतंत्र की स्थापना 26 जनवरी 1950 डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रथम राष्ट्रपति बने। आज के लिए इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे भारत के महान शहीद। अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ना किए हैं तो कर ले, ताकि आप लोग को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले जैसे मैं अगला वीडियो डालूं। Thank you.